तो बच्चों कैसे हैं आप सब? बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज का ये वीडियो क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए और क्लास इलेवेंथ के बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि कैसे आप अपना मिड टर्म एग्जाम का जो सैम्पल पेपर है उसको download कर सकते हैं एकदम फ्री में। ठीक है, आप में से बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के हैं, वो कमेंट सेक्शन में अक्सर मुझसे पूछते रहते हैं कि सर कैसे हम अपने मिड टर्म एग्ज़ाम का सैम्पल पेपर download कर ले, हमें बताइए बताइए, क्योंकि हमारे मिड टर्म एग्ज़ाम आने वाले हैं, है कि नहीं। तो बहुत सारे बच्चे यहाँ पर कमेंट करके पूछते रहते हैं, तो इसीलिए मैं आपके लिए वीडियो लेकर के आया हूँ जिसके अंदर मैं आपको बता दूंगा कि कैसे आप अपना मिड टर्म एग्ज़ाम का जो सैम्पल पेपर है उसको फ्री ऑफ कॉस्ट download कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सभी बच्चों को मैं एक चीज़ रिकमेंड करना चाहूँगा, ठीक है, जो कि आपका बोर्ड एग्ज़ाम 2025 में होने वाला है ना, उसके लिए है। अभी आप सब बच्चे अपना बोर्ड एग्ज़ाम 2025 में देंगे अगले साल, तो उसके लिए मैं आपको एक चीज़ रिकमेंड करना चाहूँगा, वो ये है ओसवाल पब्लिशर्स की तरफ से आने वाला मोस्ट लाइकली क्वेश्चन बैंक, जो कि हर एक सब्जेक्ट का आपको देखने को मिल जाएगा। अब ये मैं आपको क्यों रिकमेंड कर रहा हूँ, इसको लेने के बाद आप अपनी प्रिपरेशंस को नेक्स्ट लेवल पर ले जा सकते हैं और उन बच्चों की कैटेगरी में शामिल हो सकते हैं जो 95 प्लस जो है स्कोर करते हैं। ठीक है, इस क्वेश्चन बैंक के अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा, तो इस क्वेश्चन बैंक के अंदर आपको वेरियस तरह के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे जो आपको आपकी तैयारी में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। जैसे सभी चैप्टर्स के इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चंस हो गए, केस बेस्ड क्वेश्चंस हो गए, एंड प्रीवियस ईयर के जो बोर्ड के क्वेश्चन होते हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, सेशन रीजनिंग के जो क्वेश्चंस होते हैं और भी बहुत तरह के क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, तो आज ही इन सैम जो आपका मोस्ट लाइकली क्वेश्चन पे बैंक है, ठीक है, क्वेश्चन पेपर कहने वाला था, माफ़ी चाहूँगा, मोस्ट लाइकली क्वेश्चन बैंक जो है इसको ले सकते हैं आप और अपनी तैयारी को नेक्स्ट लेवल पर ले जा सकते हैं। ठीक है, और फिजिकली भी ये मेरे पास है और मैंने इसके अंदर देख रखा है एक एक क्वेश्चन, तो मैं आपको बता सकता हूँ बच्चों अपने एक्सपीरियंस के बेस पे, जो भी मेरा पाँच से सात साल का टीचिंग का एक्सपीरियंस है उसके बेस पे बता सकता हूँ कि बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बैंक है ये और आप अपनी तैयारी को नेक्स्ट लेवल पर ले जा सकते हैं इन क्वेश्चन बैंक्स को अच्छे से स्टडी करने के बाद। ठीक है, बाकी आप N C R T and other जो स्टडी मटेरियल है उनसे तो अपनी तैयारी कर ही सकते हैं, लेकिन इनके अलावा अगर आप चाहते हैं कि और भी बेहतर तरीके से तैयारी हो तो आप इन क्वेश्चन बैंक्स को ले सकते हैं। ठीक है, बाकी चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप मिड टर्म एग्जाम का सैम्पल पेपर download कर सकते हैं। sample papers को download करने के लिए सिंपली आपको इस वेबसाइट पे आना है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इस वेबसाइट पे आने के बाद सीधा आपको नीचे स्क्रॉल करना है। ठीक है, नीचे जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है डी ओ ई क्लास थर्ड, ठीक है, क्लास फोर्थ, इस तरह से लिखा हुआ है। तो स्क्रॉल करते जाना है, क्लास इलेवंथ या ट्वेल्थ जो भी आपका क्लास है उस पर आना है। तो मैं यहाँ पर ट्वेल्थ पे आता हूँ सीधा। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं क्लास ट्वेल्थ पे आ गया हूँ मैं, और यहाँ पर जो भी सब्जेक्ट का आपको download करना है सैम्पल पेपर तो उस पर आप क्लिक करके download कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं हिंदी का यहाँ पर आपको download करके दिखाता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं ये हिंदी का सैम्पल पेपर है। ठीक है, ये मैंने यहाँ पर खोला और इस तरह से ये download हो गया, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। अदर सब्जेक्ट जैसे आपका इंग्लिश का भी आप download कर सकते हैं, ये देख सकते हैं, ये मैंने इंग्लिश का ये download कर दिया, ठीक है। यहाँ पर आप एक चीज़ नोटिस कर सकते हैं, वो ये है कि ये mid term exam 2022-23 के लिए है, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें समझने वाली है जिसको बड़े ध्यान से समझिएगा, नहीं तो बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो सकते हैं। समझने वाली बात यह है बच्चों कि जो आपका mid term exam का सैंपल पेपर होता है, ठीक है, बड़े ध्यान से समझिएगा, वो डीओई के तरफ से जारी किया जाता है। किसके तरफ से जारी किया जाता है? डीओई के तरफ से जारी किया जाता है। और जो आपका बोर्ड एग्जाम का सैंपल पेपर होता है वो cbse के तरफ से जारी किया जाता है, ठीक है। तो cbse के तरफ से जो बोर्ड एग्जाम का सैंपल पेपर जारी किया जाता है वो तो हर साल जारी किया जाता है और मोस्टली सितंबर के महीने में आपका जारी किया जाता है, जो कि अभी सितंबर का महीना चल रहा है, सितंबर 2024, और आपका रिलीज़ भी कर दिया गया है। उसके ऊपर मैंने वीडियो भी बना दिया है, आप देख सकते हैं। लेकिन जो डीओई के तरफ से यहाँ पर सैंपल पेपर जारी किए जाते हैं mid term exam के लिए, वो कई साल यहाँ पर जारी किए जाते हैं और कई साल जारी नहीं किए जाते। मतलब ऐसा भी होता है कि जैसे अभी 2023-24 का सेशन गया, ठीक है, 2023-24 का सेशन गया, जो आपसे एक साल सीनियर होंगे बच्चे जो अभी कॉलेज में चले गए, उनकी मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो उनके लिए mid term exam का सैंपल पेपर जारी करना था, डीओई ने वो जारी नहीं किया, है कि नहीं। उससे एक साल पीछे चलते हैं, 2000, मैं यहाँ पर 22-23 की बात कर रहा हूँ, 2022-23 की बात कर रहा हूँ, तो वहाँ पर सैंपल पेपर्स जारी किए गए थे डीओई के द्वारा mid term exam के लिए, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। लेकिन जारी किए गए तो थे, लेकिन इसके अंदर भी एक कैच है। कैच ये है कि सिर्फ ये सैंपल पेपर जारी किए गए हैं, आप देख सकते हैं, इसके अंदर कोई भी आपका आंसर की जारी ही नहीं किया गया था, है कि नहीं। तो यहाँ पर मैं समझाने का ये प्रयास कर रहा हूँ आपको कि अगर आप प्रैक्टिस के लिए सैंपल पेपर्स को download करना चाहते हैं तो 2022-23 का भी कर सकते हैं, क्योंकि सिलेबस ऑलमोस्ट सेम था, पैटर्न में हल्का फुल्का आपको बदलाव देखने को मिलेगा, ठीक है। अब आप बोलेंगे कि सर आप लोग जो सैंपल पेपर अपलोड करते हो चैनल पे वो कहाँ से आता है? तो मैंने कई बार बता भी रखा है पहले वीडियोस में, और आज भी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ जिन बच्चों को नहीं पता कि जो हम सैंपल पेपर यहाँ पर आपको वीडियो बना करके प्रोवाइड करते हैं वो हमारे द्वारा डिज़ाइन किया जाता है। जो अभी आपका लेटेस्ट में सिलेबस आ रखा है 2024-25 के लिए cbse के तरफ से, उसको ध्यान में रख करके, मतलब जो मिड टर्म का सिलेबस है, ठीक है, उसको ध्यान में रख के, और जो लेटेस्ट पैटर्न है, ठीक है, उसको ध्यान में रख करके हम डिज़ाइन करते हैं। लेटेस्ट पैटर्न से मेरा अभिप्राय ये है, क्योंकि अभी तो जारी किया नहीं गया डीओई की तरफ से सैंपल पेपर, तो लास्ट ईयर का जो आपका mid term exam हुआ था उसी पैटर्न को ध्यान में रख करके, और अभी जो आपका बोर्ड एग्जाम का सैंपल पेपर आया है उसको ध्यान में रख करके हम यहाँ पर आपके लिए सैंपल पेपर्स को डिज़ाइन करते हैं। एक एक सैंपल पेपर को डिज़ाइन करने में सात से आठ घंटे का समय भी लग जाता है कभी-कभी, ठीक है। उसके बाद वीडियो बनाने का टाइम अलग जोड़ लीजिए, फिर उसको एडिट करना एंड अपलोड करना, वो टाइम अलग से जोड़ लीजिए, यानी कि ओवरऑल दस घंटे का समय भी लग जाता है कभी-कभी, ठीक है। एक एक सैंपल पेपर को बनाने में एंड आप तक पहुंचाने में तो बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है बच्चों। इसीलिए यूट्यूब पे आप एक चीज़ देखेंगे कि बहुत कम ऐसे चैनल्स देखने को मिलेंगे जहां पर आपको इस तरह का सैंपल पेपर मिलेगा। बहुत कम चैनल है क्योंकि मेहनत बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो आप उन सैंपल पेपर से अपनी तैयारी कर सकते हैं और अपनी तैयारी को नेक्स्ट लेवल पर ले जा सकते हैं। बाकी अगर आप 2022-23 का सैंपल पेपर download करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। इसका लिंक तो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे ही दिया है। इस साल का अभी तक सैंपल पेपर डीओई के द्वारा जो है mid term exam के लिए जारी नहीं किया गया है। यहाँ पर भी आप देखेंगे तो ये बोर्ड एग्जाम का सैंपल पेपर है, ठीक है। mid term exam का सैंपल पेपर अभी तक जारी नहीं किया गया। आशा करता हूँ कि आप समझ गए होंगे, ठीक है। और download करना चाहते हैं तो download करके उनसे भी तैयारी आप कर सकते हो। बस बच्चों यही था आज का ये वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। जितना ज़्यादा वीडियो को आप लाइक करते हैं उतना ज़्यादा हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और वीडियोस को बनाने के लिए। चैनल पर अगर आप नए आ गए हैं, Vidyalay Study Point को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह की वीडियोस हम आपके लिए लेकर के आते रहते हैं। जैसे ही आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बगल में आपको बेल का घंटी घंटा कुछ भी कह सकते हैं, उसका आइकन देखने को मिलेगा, उसको प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि जो भी हम नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन पर आ जाया करे और आपकी जो तैयारी है एग्जाम्स के लिए वो और भी बेहतर से बेहतर तरीके से हो सके। आज की इस वीडियो के लिए इतना ही। मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, खुश रखिए सभी को। जय हिंद, वंदे मातरम।